जै मातादी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूटिब चैनल में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 18 दिसंबर और 19 दिसंबर 2022 के सिहिंग राशी फल के बारे में सिहिंग राशी के लोगों के लिए ये दोनों दिन कैसे रहेंगे? इन दो दिनों में ग्रहों की इस्तिति क्या होगी? नक्षतर क्या होगी? योग क्या बनेंगे? कौन सा अग्रहा? राशी बदलेगा? किन ग्रहों की दिन चरिया पर किस तरह से होगा? जानेंगे सब कुछ विस्तार से इन दो दिनों में होने वाले हर एक बदलाव के बारे में तो वीडियो को लास तक देखें चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ यहां आपको समय समय पर सभी जानकारिया मिलती रहती है तो सबसे पहले इन दो दिनों के तिथी नक्षत्र के बारे में जान लेते हैं अठारा दिसंबर का दिन क्रेश्न पक्ष की दस में तिथी है और हस्त नक्षत्र रहेगा सुभा दस बज कर अठारा मिनट तक मूल नक्षत्र में जो कई तरह के योग बना रहे हैं एक तो तरिग्रह योग बना हैं बुधादित योग भी बना हैं और साथ में दो और भी योग बने हुए हैं सरवार्थ सिद्धी योग बनेगा इस तिन अमरत सिद्धी योग भी रहेगा यानि इस एक दिन में यूगों की भरमार होगी अभिजीत मुरत सुबह 11 बज कर 57 मिनट से दोपह 12 बज कर 38 मिनट तक है अब 19 दिसंबर क्रशन पक्ष की इकादशी तिथी जो की सफला इकादशी है चित्रा नक्षत्र रहेगा सुबह साड़े दस तक उसके बाद स्वाती नक्षत्र लग जाएगा अतिगर नाम का यूग बना हुआ है चंद्रमा राशी बदल कर तुला राशी में आ चुके हैं आपके तेरते भाव में और सूरिय आपके राशी के स्वामी धनु राशी में विराजमान है पंचमभाव में कई ग्रहों का निर्माण कई योगों का निर्माण इस पंचमभाव में कर रहे हैं मूलनाक्षत्र में अभी जीत मूरत है सुबह 11 बच कर 58 मिनट से दोपहर 12 बच कर 49 मिनट तक ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिथी और इनी क्याधार पर जानेंगे ये दोनों दिन आपके लिए कैसे रहेंगे तो सबसे पहले हम बात करेंगे 18 दिसंबर के बारे में 18 दिसंबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा 18 दिसंबर का दिन स्वास्थे के लिए हाज से बेहद अच्छा रहने वाला है आज आपका बड़ताव और साथ में आपके जीवन साथी का बड़ताव काफी अच्छा रहेगा जो आपकी दिन को खुश्णमा बना देगा वैसे तो यह रविवार का दिन है कुछ लोगों के लिए चुट्टी का कुछ लोगों के लि कुछ खरिदारी कर सकते हैं किसी तरह की शौपिंग के लिए आज आप जा सकते हैं बाहर आपकी आउटिंग आज काफी अच्छी रहेगी और ये दिन अगर स्वास्त है समन्दी कुछ परिशानिया चल भी रही थी तो उन इस्तितियों को बहुत जल्दी परवर्तित कर पा है भागिया आज आपका साथ देगा ये दिन आपका है आप अपने हिसाब से इस दिन को जीएंगे और बहुत ही खुश्णोमा दिन रहेगा आपके लिए वेवाहिक जीवन प्रेम जीवन स्वास्त है इन सभी चीजों में बहुत उतम दिन रहे घर के छोटे सदस्यों के सा आपसे विशिस दिनों में से एक हो सकता है चंद्रमा तुला राशी में हैं कन्या राशी चंद्मा इस दिन कन्या राशी में हैं दृत्य भाव में तो इस दिन आप ये भाव आपके अंदर गर्म जोशी होगी हर एक काम को लेकर कोई भी आपसे मिलने आता है कोई भी वेक् गर में कुछ महमान आ सकते हैं और महमानों की वज़े से घर का वातवरण भी सुखद रहेगा आज आप काफी आनंद के प्राप्ति कर पाएंगे ये दिन आपके लिए कई तरह की खुशियां लेकर आया है जुमन में शान्ती तो देगा ही साथ में खुशियां भी देगा दो दुकानदारी करते हैं या फिर जो व्यपार करते हैं उनके लिए सकारात्मक रहेगा एनरजी भरपूर होगी और अपनी एनरजी का इस्तेमाल भी सही तरीके से करेंगे अच्छी रणी दी बनाएंगे उनको प्रियोग में लाएंगे अपनी सह कर्मियों के साथ मिलकर काम क करेंगे जिसका श्रे आपको ही मिलेगा हा साथेों के मदद से आप वो कारे भी कर पाएंगे जिने काफी दिनों से आप करना चाह रहे थे दिन की शुरबाद जिस तरह से शुब तरीके से होगी शाम का अंत भी शुंतली शुब होने वाली है कोई नई डील मिल सकती है आपको कोई खुश कबरी मिल सकती है जिससे खुश होंगे और जो काफी संगर सा आपने किया है उसके बाद जो ये खुशी मिली है इसके लिए आप डिजर्व करते हैं और ये खुशी आपके लिए आज इस दिन को बनाएए रिष्टे काफी अच्छे से आज आप निभाने वाले हैं चाहे वो आपकी जीवन का कोई भी रिष्टा क्यों ना हो भाई बहन से जुड़ा हो दांपत्य जीवन से हो प्रेम जीवन से हो तो शाम का समय बहुत अच्छे से वैतीत करें किसी रेश्रूम जगे वगेरा में जाकर आप एंजाय कर सकते हैं काफी अच्छा रह भगवान श्री विष्णु का आज मंत्र का भी जब करेंगे और मालक्षमी भगवान विष्णु की आराधना भी करनी हैं हो सके तो इस दिन विष्णु सहसराम का पाठ करें या कनकदारास्तोत्र का पाठ करें साथ में तुलसी पत्ता पूजा में जरूर शामिल करें दुत्तम दिन आपके लिए कहा जा सकता है आप चले हमें बारे में जाँ लेते हैं तो इस दिन बदल कर चंद्रमा तुला राशी में आ गये हैं आपके लिए थिर्टए भाव में चंद्रमा हैं जो अनर्जी को देने वाले साहस को बढ़ाने वाले हैं, दिन काफी अनुकूल रहेगा, आपके हिसाब से आप दिन को चला सकते हैं, आपका मन सामाजिक कारियों की तरफ भी जादा रहेगा, पडोशियों के बीच में आपका कद बढ़ेगा, आपका रुतबा बढ़ेगा, आर्थिक लाब के लिए आज आपको यात्रा भ या कफी सुकून मिलेगा, शाम का समय घरवालों के साथ कहीं बाहर जाने की प्लानिंग कर सकते हैं, कोई छोटी मोटी जगा इसे लेकिन जाने की प्लानिंग कर सकते हैं, और इस राशी के जो वैपारी हैं, आज उनके लिस्ट में कुछ नई कांटक्ट भी बढ़ सकते हैं बविश्य में आपको उनसे फाइदा जरूर होगा, आज आपके सभी काम बनेंगे, और प्रेम जीवन, विवाहिक जीवन के मामले में भी आज का दिन रोमांटिक रहेगा, दिन खुशी के साथ, रोमांज के साथ बीतेगा, या दोस्तों के साथ रात्रवी में आप बाहर के लिए भी जा सकते हैं, या अपने घर परिवार के लोगों के साथ जा सकते हैं, आपसी समझ बढ़ेगी, प्रेम मजबूत होगा, और संतान से कोई खुश खबरी भी प्राप्त होगी, दोनों ही दिन काफी विशेस होने वाले हैं, दोनों ही दिन काफी अच्छे रहने व